असम में दूसरे चरण के लिए मद्दान चल आया, असम में दूसरे चरण के तहत 49 सीटों पर वोटिंग हो रही है इस दोरान All India United Democratic Front के अध्यक्ष बदूरदीन अजमल ने कहा है कि पीम मोदी और अमिशा ने कहा है कि वे बंगलादेसी घुसपैटियों को वापस भेजेंगे मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि अब तक कितने बंगलादेसीयों को वापस भेजा वहीं पीम मोदी ने आज असम में रैली की और कांग्रेस पर हमला बोला मोदी ने जनता को कांग्रेस के जूट से साउधान रहने का आवण किया सालों साल तक हिंसा में जुलस ने दिया ये आप और हम कभी भी भूल नहीं सकते कोकराजार की युवा कोकराजार की बेहने कोकराजार का हर नागरी हिंसा का वो दौर भूला नहीं है उस दौर में दिल्ली से लेकर गोहाटी तक कांग्रेस की सरकारे चूप चाप तमासा देखती रही और आज हिम्मत देखिए कांग्रेस एक महाजुठ बनाकर एक बार फीर कोकराजार सहीत पूरे बोडो लेंड टेरिटोरियल रीजन को चलने निकले हैं